एक बार की बात है एक छोटे से गाउं में मिली नाम की एक जवान लड़की रहती थे मिली एक सासी और जिग्यासू लड़की थी जिसे आसपास के जंगलों में खोच करने का बड़ा ही शौक था एक दिन मिली ने गाउं के कुछ लोगों को पास के जंगल के बारे में कुछ कहते सुना जो भी उस जंगल के नजदीक से घुजरता है इसे वो पकड़ कर अपने मठके में बंद कर लेती है गाउं के लोगों की बात सुनकर मिली फॉरण अपनी मा के पास भागी चली जाती है उनसे चुडैल के बारे में और जानकारी लेने मा को जरूर पताओगा उस चुडैल के बारे में मुझे और जानना है उस मठके वाली चुडैल के बारे में जाकर पूछती हूं मा से घर पहुंच कर मा जल्दी आओ इधर और मुझे उस मठके वाली चुडैल जो जंगल में रहती है उसके बारे में कुछ बताओ मुझे जानना है, चल्दी बताओ, नहीं बताओंगी, बिल्कुल भी नहीं बताओंगी, मुझे पता है कि मेरी बेटी कैसी है, उसे तो हर वो चीज जानने की इच्छा होती है, जो रहसिमे और गजब होती है, इसके बारे में तुम अब कोई भी बात नहीं करोगी, और नहीं उस जंगल के आसपास भी जाओगी मा ने मिली को खूब डांट लगाई और उसे मना भी किया चुडैल के बारे में बात करने के लिए पर वो तो मिली थी, कहां मानने वाली थी इसलिए चुप चाप किसी को कुछ बताए बिना निकल पड़ती है जंगल की ओर, मटके वाली चुडैल के बारे में जानने मिली को जंगल जाने से बिलकुल भी डर नहीं लगता बलकि वो तो बहुत खुश थी आज तो मैं उस मटके वाली चुडैल से मिले बिना नहीं चाऊंगी चाहे वो मुझे खाई क्यों न चाहे मैं किसी से नहीं डरती कुछ दूर चलने के पश्चाद मिली को एक तूटा-फूटा खंडहर दिखाई देता है मिली बड़ी जिग्याकसा के साथ उस खंडहर के अंदर खुश जाती है तभी उसकी नजर एक बड़े से मटके पर पड़ती है इतना बड़ा मटका मैंने इतना बड़ा मटका आज तक नहीं देखा किसने रखा होगा यहां और इस मटके के अंदर आखिर क्या होगा मुझे देखना है आखिर इस मटके के अंदर क्या है क्या पता इसमें कोई खजाना वजाना हो जैसे ही मिली एक कदम आगे बढ़ाती है तब ही मिली को मटके के अंदर से लोगों के चीखने और चिलाने की आवाजे सुनाई देने लगती है इस मटके के अंदर से तो इनसानों के चीखने की आवाज आ रही है इसका मतलब इस मटके के अंदर वो चुडएल इंसानों को पकड़ कर बंद करती है मुझे इन सब को बचाना होगा और इस मटके से बाहर निकालना होगा मिली जैसे ही मटके के नस्दीक जाती है तब ही पीछे से चुडएल आ जाती है रुखजा लड़की इस मटके को हाथ लगाने की जरा भी कोशिश मत करना मैं तुमसे नहीं डरती क्योंकि मैं एक बहादूर और सासी लड़की हो तुम वही मटके वाली चुडैल हो ना जिसके डर से पूरा गाउं थर-थर कापता है तुम उन मासूम लोगों को अपने इस मटके में क्यों बंद करती हो इन्हें आजाद करो अभी के अभी तुमसे मिलकर मुझे बहुत खुशी हुई क्योंकि मैं इस मटके में उन्हीं लोगों को बंद करती हूँ जो इमानदार, सासी और साफ दिल के होते है चुडैल की ये बात सुनते ही मिली कोने में रखा एक डंडा उठा लाती है और मटके को फोर नहीं वाली होती है कि तभी चुडैल मिली का हाथ पकड़ लेती है और बड़े ही धीमी आवाज में मिली से बोलती है मत फोरो इस मटके को, अगर तुमने इसे फोर दिया तो मुझे मिला हुआ श्राप कभी मुझे पर से नहीं उतरेगा श्राप? कैसा श्राप? बताओ मुझे तुम्हें श्राप कैसे मिला? और किसने दिया तुम्हें श्राप? मुझे सब जानना है मेरा नाम सुर्भी है और ये कहानी सालों पहले की है मैं भी तुम्हारी तरह एक साधारन लड़की हुआ करती थी मैं बहुत शरारती थी मेरे बाबा एक तपस्वी थे तपस्वी होने के कारण उन्हें कई वर्दान मिले हुए थे क्योंकि वो हर समय सिर्फ अपने गुरू की तपस्या में ही लगे रहते थे मेरे बाबा के पास बहुत सी शक्तिया थी बाबा वो शक्तियां सिर्फ गरीबों के भले के लिए इस्तिमाल करते थे एक दिन बाबा ने मुझे भी कुछ शक्तियां प्रदान की लोगों की भलाई के लिए, पर मैं बहुत शरारती थी, इसलिए मैंने उन शक्तियों को लोगों की भलाई के लिए नहीं, उन्हें सताने के लिए इस्तेमाल किया मैंने एक बहुत बड़ा सा मिट्री का मटका बनाया और सालों पहले की बात सुनो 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 जल्दी सब लोग सुनो देखो मुझे क्या मिला है मुझे खजाने से भरा एक मटका मिला है खजाने से भरा मटका कहा है कहा है मटका मुझे भी दिखाओ वो खजाने से भरा मटका वो रहा देखो, तुम्हें जितने गहने चाहिए उतने ले सकते हो उसमें से, पर ध्यान से, वो मटका बहुत बड़ा है, इसलिए रसी की सहायता से ही तुम उसके अंदर जा सकते हो आसपास खड़े लोगों ने सुर्भी की बाते तो सुनी, पर उसकी बातों पर किसी को कोई यकीन नहीं हुआ, उस भीर में बस एक रगु ही था, जिसे सुर्भी की बातों पर यकीन हुआ, इसलिए सिर्फ रगु ही रसी लेकर उस बड़े से मटके के पास पहुँच जाता है जैसे रगू रसी के सहायता से उस मटके के मूँ तक पहुचता है तब ही सुर्भी अपनी शक्ति का इस्तेमाल करती है और रगू को दूर से ही मटके में धका दे देती है बचाओ, बचाओ कोई मुझे बचाओ बचाओ मुझे कितना मज़ा आता है लोगों को परिशान करने में लाल जी कहीं का रगू खजाना नहीं अब तू मटके के अंदर खाली हवा खा सुर्भी की शरारते दिन बदिन बढ़ती जा रहे थी वो रोज किसी ना किसी बहाने से लोगों को मटके के अंदर जांकने के लिए प्रेरित करती और उन पर अपना जादू करती और मटके में धक्का दे देती भूखे प्यासे लोग तडब तडब कर उस मटके के अंदर ही अपना दम तोड़ते थे एक दिन मटके के अंदर से बहुत बदभु आने लगी क्योंकि उसके अंदर लोगों की लाशे सड रही थी उसी दोरान सुर्भी के बाबा को इसकी जानकारी हो गए उन्होंने अपने मन की शक्ती से सब जान लिया जो सुर्भी ने लोगों के साथ किया सुर्भी ये तुमने क्या किया तुमने मेरी दी हुई शक्तियों का दुरुपयोग किया ये शक्तिया मैंने तुम्हे इसलिए दी थी कि जब मैं न रहूं तो तुम मेरे जाने के बाद इन शक्तियों से लोगों की भलाई करोगी ना कि उन पर इसका गलत उप्योग करोगी इसलिए मैं तुम्हारी इस गलती की तुम्हें अभी सजा दूँगा मैं तुम्हें श्राप देता हूँ तुम जीवन भर चुडैल रूप में रहोगी सुर्भी तभी चुडैल में बदल जाती है बाबा, बाबा मुझे बाफ कर दो मुझे गलती हो गई मुझे आप इतनी बड़ी सजा ना दे मैं इस दुम्हें इस चुडैल के रूप मे कैसे रहोगी मुझे सभी लोग डर कर दूर भाग जाएंगे बाबा, बाबा मुझे मेरी गलती हो का एसास हो गया है पतनी की कही बात याद करके तपस्वी शान्त हो जाता है और चुड़ेल से बोलता है हम मैं अपना श्राप वापस तो नहीं ले सकता पर कभी कोई इमानदार निडर और सासी लड़की तुमसे ठकराएगी और तुम्हारे बारे में सब को ये बताएगी कि तुम एक अच्छी चुड़ेल हो तभी तुम्हारा ये श्राप तूट पाएगा पर ध्यान रखना इस तुम किसी इनसान तो क्या किसी जीव जंतु को भी नुक्सान नहीं पहुचाओगी चुड़ेल अपने बाबा की सारी बात मानती है और एक जंगल में जाकर छिप जाती है तुम्हारी कहानी सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ पर तुमने तो अपने बाबा से वादा किया तो इस मटके को देखकर डर जाता है और भाग जाता है यहां से फिर वो लोग गाउं में जाकर यह अफ़ा पहला देते हैं कि जंगल में एक चुड़ेल है मटके वाली चुड़ेल जो लोगों को वकड़कर मटके में बंद कर देती है हाँ मैं तुम्हें जरूर इस पर मेला देखते हैं तो बहुत खुश होते हैं और फॉरण अपने परिवार के साथ उस मेले में पहुशते हैं मिली बिटिया ने इस गाउं में मेले का आयोजन करकी बहुत अच्छा किया सालों बाद मेला देखने को मिलेगा हमारे बच्चे कितने खुश्या देखो जरा चलो हम सब भी चलते हैं मेले में और मेले का भरपूर आनंद उठाते हैं। और ये भी बताती है कि ये सब उसी चुड़ैल ने किया है मैं सच पोल रही हूँ, वो चुड़ैल कोई डरावनी और बुरी नहीं है वो किसी को कुछ नहीं करती, किसी को नहीं मारती वो तो अपने किये के पच्टावे में चल रही है गाउं वालों ने खुदी ये अफ़वा पहला रखिये कि चुड़ैल उने मार कर अपने मटके में बंद कर देती है जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है, देखो मुझे उसने हाथ तक नहीं लगाया गाउं वालों को सब समझा गया, इसलिए वो अब चुड़ैल की तारीफ करने लगे वहाँ जंगल में चुड़ैल का मटका तूट जाता है और उसके तूटते ही चुड़ैल का श्राब भी तूट जाता है अब चुड़ैल पहले जैसी साधारन लड़की बन जाती है